नमस्कार दोस्तों, आपने घर में कई बार पोहा, उपमा बनाकर खाया है। क्या आपने कभी मिलेट्स का उपमा बनाकर खाया है? और ये बेहद हेल्दी होता है, स्वादिष्ट तैयार होता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी भी इसे प्रमोट करते हैं, कहते हैं हमें मिलेट्स अपने खाने में ज़रूर शामिल करना चाहिए। इन्हें उन्होंने श्री अन्न का नाम दिया है। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ ज्वार का वेजिटेबल उपमा। ये स्वादिष्ट तो होता ही है, उसके अलावा हेल्दी बहुत होता है, हमारे वेट लॉस में मदद करता है, बच्चों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो स्वागत है आपका अपने channel home made recipe by Sunita Singh पर। आइए बनाते हैं ज्वार का वेजिटेबल उपमा। इसे बनाने के लिए हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता है उसे हम बता देते हैं और मैं उन्हें डिस्क्रिप्शन में भी शो कर दूँगी। तो सबसे पहले मैंने ये 250 ग्राम ज्वार लिया है। देखिए ज्वार इस तरीके का दाना होता है, इसे साफ़ करके लिया है। मैं इसे तीन चार बार साफ़ पानी से धो करके और इसे पानी में भिगो करके ढक करके रात भर के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि ये अनाज सख्त होते हैं, इन्हें भीगने में टाइम लगता है। दूसरे दिन देखिएगा ये फूल चुके हैं। अब इस पानी को मैं नितार दूँगी और एक दो बार पानी से और धो लूँगी और उसके बाद इसे मैं कुकर में डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक कटोरी ज्वार ली थी, तो इसका तीन गुना यानी कि मैं तीन कटोरी पानी डाल दूँगी, क्योंकि ये उबालने में वक्त लेते हैं तो पानी चाहिए। आधा चम्मच इसमें मैं नमक डाल दूँगी, कुकर की लिड लगा दूँगी, तेज़ फ्लेम पर तीन सीटी आने दूँगी। उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट धीमी फ्लेम पर पकने दूँगी। सब्जियों में मैंने एक कटोरी sweet corn, एक कटोरी टमाटर कट करके ले लिए, ये छोटे छोटे तीन टमाटर हैं। ये एक कटोरी गाजर है, जिसमें एक गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया और एक गाजर को छोटा छोटा कट किया है। ये तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च हैं और एक इंच अदरक के टुकड़े को बारीक कट करके ले लिया है। जो आपको सब्ज़ी ज़्यादा पसंद है आप शामिल कर सकते हैं, जो पसंद है उन्हें स्किप कर सकते हैं। इधर कुकर ठंडा हो चुका है, इसकी प्रेशर अपने आप रिलीज हो चुकी है। आइए मैं लिड खोल करके दिखाती हूँ। देखिए ज्वार अच्छी तरह से फूल गई है, इसमें क्रैक्स भी पड़ गए हैं और पानी भी सारा एब्जॉर्ब कर लिया है। आइए एक दाने को मैं प्रेस करके आपको दिखाती हूँ। देखिए ये अच्छी तरह से कुक हुआ है, देखिएगा आप। अब मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर। अब इसमें मैं सिर्फ एक टेबल स्पून ऑयल लूँगी। मैं इसे मूंगफली के तेल में बना रही हूँ, कोई भी ऑयल आप यूज कर सकते हैं। तेल गर्म होने पर एक चम्मच जीरा डाल दूँगी। जीरा क्रेकल होने पर दो पिंच हींग, हींग मेरी बहुत स्ट्रॉन्ग है इसलिए थोड़ी डालिए। ये करी पत्ते डालूँगी, करी पत्ते पसंद है और डालिएगा, आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जायका बढ़ जाता है। उसके अलावा करी पत्ते हमारी हेल्थ के लिए बहुत लाभदायक हैं, तो इसे डालें ज़रूर। अब कटी हुई हरी मिर्च डाल दूँगी, साथ में कटा हुआ अदरक डाल दूँगी और धीमी फ्लेम पर इसे मिलाते हुए हल्का सा भून लूँगी। इससे इसका टेस्ट जो है बहुत बढ़ जाता है। तो लीजिए अदरक हरी मिर्च को हमने हल्का भून लिया है। अब चौथाई चम्मच हल्दी डालकर इसे अच्छे से मिला लूँगी। अब जो हमने सब्जी कट करके रखी है उन्हें डाल दूँगी। सबसे पहले गाजर डाल दूँगी, sweet corn डाल दूँगी, टमाटर डाल दूँगी और इन्हें अच्छे तरीके से मिला लूँगी ताकि तड़का सभी सब्जियों पे अच्छे से कोट हो जाए। अब मैं स्वाद के अनुसार चौथाई चम्मच नमक नमक संभल कर डालें क्योंकि नमक हम उबालते समय jowar में डाल चुके हैं। अब हमें नमक सिर्फ सब्जियों के हिसाब से डालना है। और ये चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हम हरी मिर्च पहले डाल चुके हैं, ज़्यादा मिर्च नहीं डालनी है। और एक चम्मच ये धनिया पाउडर डाल दूँगी और इन सभी को अच्छी तरह से मिला लूँगी और एक मिनट तक धीमी फ्लेम पर इसी तरह लगातार चलाते हुए इसे मिलाऊँगी ताकि मसाले सब्जियों के साथ अच्छी तरह से भुन जाएंगे, इससे जायका बढ़ जाता है। अब सब्जी को पकाना है, इसलिए मैं एक टेबलस्पून पानी डाल दूँगी ताकि पकाते समय मसाले जले नहीं, और ढक करके इन्हें तीन मिनट पकाऊंगी ताकि सब्जियां सॉफ्ट हो जाए। तीन मिनट बाद देखिएगा, और ये जितना भी भाप का पानी होता है इसे इसी में डाल दें, इसी में असली अरोमा होता है। देखिए सब्जी हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है, हमें बहुत ज़्यादा इन्हें गलाना नहीं है। अब जो हमने jowar उबाल के रखा हुआ था उसे डाल देंगे। देखिए कितना खिला खिला jowar उबल करके तैयार हुआ है और इसे सब्जियों में, मसाले में अच्छी तरह से हम मिला लेंगे ताकि जायका सभी में अच्छी तरह से पहुंच जाए। तो देखिए हमारी jowar में मसाले और सब्जी अच्छी तरह से मिल चुकी हैं। अब इसमें मैं एक टेबल स्पून पानी डालूंगी क्योंकि हम इसे दो तीन मिनट और पकाएंगे ताकि सभी मसाले हमारी jowar में अच्छे से पहुंच जाएं। और इसे धीमी फ्लेम पर पकाऊंगी, ढककर रख दूंगी। लगभग तीन मिनट बाद आइए मैं आपको लिड खोल करके दिखाती हूँ। देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और हमारा परफेक्ट jowar ka upma बनकर तैयार हुआ है। इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए आधा नींबू का रस डाल दूंगी, इससे जायका बढ़ जाता है, इसे ज़रूर डालें और अच्छी तरह से मिला लूँगी। लीजिए हमारा jowar ka vegitable upma बनकर के तैयार है। तैयार upma को हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना खिला खिला upma बनकर तैयार हुआ है, जैसे साबूदाना का हो, लेकिन ये jowar ka vegitable upma है। और इसका जायका तो मैं आपको बताती हूँ बहुत ही अमेजिंग है। तो दोस्तों मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी jowar के वेजिटेबल upma को बनाइएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और फ्रेंड्स इसे बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना होता है क्योंकि जो ये साबुत अनाज होते हैं बहुत हार्ड होते हैं, पकने में टाइम लेते हैं, तो पानी पूरा डालें। जैसे हमने सब्जी के बाद जब jowar डाला था तब भी हमने थोड़ा सा पानी डाला ताकि हमारा जो jowar है वो टाइट ना हो, सॉफ्ट बना रहे। तो इसी तरीके से बनाइएगा। और दोस्तों यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।